नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कृषि कानून के खिलाफ किसानों का आंदोलन जारी है। किसानों को मनाने के लिए सरकार द्वारा किए जा रहे तमाम प्रयास विफल हो रहे हैं। बता दें, इन सब के बीच सिंघु बॉर्डर पर धरने पर बैठे किसानों के खिलाफ महामारी एक्ट के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। यहां पर किसानों को प्रदर्शन आज सोलहवें दिन भी जारी है। बता दें, केंद्र सरकार के सभी प्रस्ताव को किसानों ने खारिज कर दिया है। इसके अलावा कई दौर की केंद्र सरकार के साथ चली वार्ता भी अब तक बेनतीजा रही। अब गुस्साए किसानों ने अपना आंदोलन तेज करने का मन बना लिया है। बता दें, अपने आंदोलन को और तेज करते हुए किसानों ने सभी हाईवे को जाम करने का ऐलान किया है। साथ ही 14 दिसंबर को देश के सभी जिलों में धरना प्रदर्शन का फैसला किया है। बता दें, सिंघु बॉर्डर पर पिछले 16 दिन से आंदोलन कर रहे किसानों को आराम पहुंचाने और उनमें ताजगी भरने के लिए 25 फुट मसाजर लगाया गया है। प्राथमिकता के आधार पर बुजुर्ग किसानों की सेवा पहले की जाएगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार रांची सहित आसपास के इलाकों में ठंड लगातार बढ़ रही है। बता दें, मौसम विभाग की ओर से जारी अनुमान के मुताबिक 12 दिसंबर से 15 दिसंबर के बीच आसमान में बादल रह सकते हैं। वहीं 14 से 15 दिसंबर के बीच बारिश की संभावना है। इस दौरान अधिकतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। वहीं न्यूनतम तापमान में वृद्धि के असर है। झारखंड में स्कूल खोलने को लेकर नई योजना है। झारखंड में कोरोना के कारण मार्च महीने से बंद स्कूलों को खोलने की दिशा में सरकार विचार कर रही है। इसके तहत नौवीं से बारहवीं तक के क्लास पहले चरण में खोले जाएंगे। बता दें, राज्य शिक्षा परियोजना द्वारा इस सिलसिले में प्रस्ताव आपदा प्रबंधन को भेज दिया गया है। राज्य शिक्षा परियोजना कार्यालय में शिक्षा सचिव राहुल शर्मा की मौजूदगी में हुई बैठक में स्कूलों को खोलने पर विचार किया गया। वहीं विभागीय कामकाज की भी समीक्षा की गई। बता दें, कोरोना को देखते हुए पहले चरण में स्कूलों को केवल नौवीं से बारहवीं तक के बच्चों को शिफ्ट में बुलाकर पढ़ाया जाएगा। बता दें, एक बार में क्लास में अधिकतम बारह बच्चे ही मौजूद रहेंगे। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की हालत में तेजी से हो रहा सुधार। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की स्थिति में तेजी से सुधार हो रहा है। बता दें, मंत्री श्री महतो का इलाज चेन्नई के एमजीएम हॉस्पिटल में चल रहा है। डॉक्टरों की सलाह पर उनको व्हील चेयर पर बिठाया जा रहा है। मंत्री श्री महतो का इलाज कर रहे फेफड़ा रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अपार जिंदल के मुताबिक मंत्री खुद सांस ले रहे हैं। उन्होंने जल्द स्वास्थ्य लाभ संभावना जताई है। साथ ही डॉक्टर जिंदल के मुताबिक वर्तमान स्थिति को देखते हुए यह कहा जा सकता है कि शिक्षा मंत्री श्री महतो को जल्द रांची भेजा जाएगा। इसके लिए दिसंबर के अंतिम सप्ताह तक उन्हें रांची भेजने पर विचार हो रहा है।
रांची में 21 दिसंबर से आर्मी भर्ती रैली। झारखंड की राजधानी रांची के मोराबादी मैदान में आगामी 21 दिसंबर से 20 जनवरी तक आर्मी भर्ती रैली है। इसे देखते हुए पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसएसपी, एसपी को पत्राचार किया है कि वे अपने अपने स्तर से अपने क्षेत्र के अधिक से अधिक युवाओं को इस रैली में शामिल होने के लिए प्रेरित करें। बता दें, सभी एसएसपी, एसपी को इसके लिए व्यापक प्रचार प्रसार के साथ साथ आर्मी भर्ती रैली में भाग लेने वाले युवकों को अन्य अपेक्षित सुविधाएँ उपलब्ध कराने को भी कहा गया है। झारखंड में हुक्का बार चलाने पर तीन साल की जेल। राज्य सरकार ने युवाओं की सेहत को ध्यान में रखते हुए हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया है। बता दें, हुक्का बार का संचालन अब दंडनीय अपराध होगा। इसे लेकर प्रस्ताव तैयार कर कैबिनेट की स्वीकृति के लिए भेजा जा रहा है। यह प्रतिबंध लागू करने वाला झारखंड छठा राज्य होगा। बता दें, इससे पहले राजस्थान, महाराष्ट्र, पंजाब, गुजरात और छत्तीसगढ़ में प्रतिबंध है। स्वास्थ्य विभाग के विशेष सचिव चंद्र किशोर उरांव ने हुक्का बार पर प्रतिबंध लगाने के प्रस्ताव की पुष्टि की है। झारखंड के लोगों को मिल सकता है नौकरी, पेंशन और कर्ज माफी का तोहफा। अलग झारखंड राज्य के आंदोलन में शामिल रहे लोगों के परिजनों को राज्य सरकार नौकरी की सौगात दे सकती है। बता दें, इसके लिए 29 दिसंबर को हेमंत सोरेन सरकार के एक साल पूरा होने के मौके पर इसकी शुरुआत की जा सकती है। इसके अलावा आंदोलनकारियों को सम्मान पेंशन देने की भी योजना है। झारखंड मुक्ति मोर्चा के चुनावी घोषणा पत्र का भी यह अहम हिस्सा है। बता दें, झारखंड मुक्ति मोर्चा ने इसके लिए कानून बनाकर आंदोलन के शहीद और परिजनों को योजना का लाभ देने का वादा किया था। झारखंड की बेटियाँ असम जाकर सिखाएँगी रोजगार। झारखंड की बेटियाँ असम जाकर रोजगार सिखाएँगी। बता दें, झारखंड राज्य आजीविका मिशन असम आजीविका मिशन को तकनीकी सहायता देगा। असम राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन की डायरेक्टर कृष्णा बरुआ ने चार दिनों तक राज्य में आजीविका मिशन के कामों को देखने के बाद राज्य सरकार के अधिकारियों से इस बारे में बात की। बता दें, आने वाले दिनों में झारखंड की समूह दीदी असम के चाय बागानों में काम करने वाली महिलाओं को तकनीकी प्रशिक्षण देने के लिए असम भी जाएँगी। झारखंड में एक सौ चौहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से तिरानवे, बोकारो बीस, देवघर दो, धनबाद बारह, पूर्वी सिंहभूम आठ, गढ़वा तीन, गिरिडीह चार, गोड्डा तीन, गुमला तीन, हजारीबाग चार, जामताड़ा एक, खूंटी दो, कोडरमा एक, लातेहार एक, लोहरदगा तीन, पलामू दो, रामगढ़ दो, साहिबगंज दो, सरायकेला एक, सिमडेगा एक, पश्चिमी सिंहभूम से छः मिले हैं। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची 802, पूर्वी सिंहभूम एक सौ तिरासी, बोकारो चौरासी, धनबाद उनासी, सरायकेला तिरसठ, हजारीबाग पचपन, लोहरदगा बावन, देवघर उनचालीस, गुमला सैंतीस, रामगढ़ तैंतीस, गढ़वा बत्तीस, साहिबगंज अट्ठाईस, चाईबासा अट्ठाईस, पलामू छब्बीस, लातेहार पच्चीस, खूंटी चौबीस, दुमका इक्कीस, चतरा बीस, कोडरमा उन्नीस, गोड्डा बारह, जामताड़ा दस, सिमडेगा दस, गिरिडीह छः।
साइबर क्राइम रोके मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सरकारी सेवाओं में सूचना प्रौद्योगिकी के अधिकाधिक इस्तेमाल पर जोर दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकारी विभागों की ऑफिशियल वेबसाइट की हैकिंग न हो, इसके लिए सूचना एवं प्रौद्योगिकी विभाग कदम उठाए। उन्होंने कहा कि सभी विभागीय वेबसाइट की सिक्योरिटी की ऑडिट कराई जाए। साइबर क्राइम आज बड़ी चुनौती बनी है, ऐसे में सूचना प्रौद्योगिकी विभाग एक ऐसा मैकेनिज्म तैयार करे जिससे साइबर क्राइम को कंट्रोल किया जा सके। हेमंत सरकार के एक बरस के कार्यकाल पर आरोप पत्र दाखिल करेगा भाजपा। राज्य सरकार अपने एक वर्ष के कार्यकाल की समीक्षा कर रही है और 29 दिसंबर को एक साल पूरे होने के अवसर पर सरकार की उपलब्धियों को कुछ घोषणाओं के साथ जनता से साझा करेगी। बता दें, इसी दिन मुख्य विपक्षी दल भाजपा भी सरकार के पिछले एक साल की नाकामियों को लेकर आरोप पत्र दाखिल करेगी। भाजपा ने आरोप पत्र की तैयारी शुरू कर दी है और इसकी जवाबदेही विधायक भानु प्रताप शाही को सौंपी गई है। हजारीबाग के 18 मुखिया से 14 लाख वसूलेगी सरकार। हजारीबाग जिला के बरही व चौपारण प्रखंड में पानी का टैंकर खरीदने के मामले में फंसे उन्नीस मुखिया से भुगतान की गई अतिरिक्त राशि की वसूली के लिए नीलाम सर्टिफिकेट केस किया गया है। हालाँकि इसमें एक मुखिया ने यह राशि सूद सहित वापस कर दी है। बता दें, शेष 18 मुखिया से चौदह लाख छत्तीस हजार सात सौ छियानवे रुपये की वसूली की जानी है। राज्य में झारखंड आंदोलनकारियों की सरकार, सत्यानंद भोक्ता। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने झारखंड आंदोलनकारियों को राजकीय सम्मान और स्वतंत्रता सेनानी का दर्जा देने की मांग की है। इसी मांग को लेकर संगठन के प्रतिनिधियों ने शुक्रवार को श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण तथा कौशल विकास मंत्री सत्यानंद भोक्ता से मुलाकात की। प्रतिनिधियों ने मंत्री को मांग से संबंधित ज्ञापन सौंपा। बता दें, इस मौके पर मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा कि राज्य में झारखंड आंदोलनकारियों की सरकार है। आंदोलनकारियों को सरकार के स्तर से मान सम्मान मिलेगा, इसको लेकर हर स्तर से प्रयास होगा। मानसिक रूप से दिव्यांग बच्चों के लिए शिक्षक नियुक्ति नहीं होने पर हाई कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा। मानसिक रूप से दिव्यांग बच्चों को पढ़ाने के लिए विशेष इंस्ट्रक्टर की नियुक्ति नहीं किए जाने पर हाई कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। बता दें, चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद ने छाया मंडल की याचिका पर सुनवाई करते हुए सरकार को यह बताने को कहा कि ऐसे बच्चों के लिए सरकार की ओर से क्या कदम उठाए गए हैं। लॉकडाउन में राजस्व संग्रह में हुए नुकसान की भरपाई नहीं हो सकती, उरांव। झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि कोरोना संक्रमण काल में करीब चार महीना तक देशव्यापी लॉकडाउन में राजस्व संग्रह में हुए नुकसान की भरपाई नहीं हो सकती है। हालाँकि 15 जुलाई के बाद राजस्व संग्रह में बढ़ोतरी हुई है। राजस्व संग्रह में आई कमी को प्रोफेशनल टैक्स का दायरा बढ़ाकर और अन्य क्षेत्रों के माध्यम से इस गैप को पूरा करने की कोशिश की जा रही है।
धनबाद के नौवीं की छात्रा से तीन युवकों ने किया रेप। सिंदरी के शहरपुरा बाजार की रहने वाली पंद्रह साल की नौवीं की छात्रा से तीन युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। बता दें, पीड़ित छात्रा के बयान पर पुलिस ने शुक्रवार को मुख्य आरोपी कृष्णा विश्वकर्मा 25 वर्ष को गिरफ्तार कर लिया, जबकि उसके दो साथी तापस बाउरी और मधु सेन फरार हैं। बता दें, दोनों ऑटो चालक हैं। पुलिस उनकी तलाश में छापेमारी कर रही है। यह घटना गुरुवार की रात की है। पीड़ित छात्रा के पिता धनबाद से बाहर रहकर प्राइवेट नौकरी करते हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि राज्य में ऐसे उद्योग की स्थापना की जाए जिससे अधिक से अधिक रोजगार का सृजन हो और राजस्व की भी प्राप्ति हो। उन्होंने कहा कि राज्य में रोजगार सृजन करना सरकार की प्राथमिकता है, साथ ही राजस्व की भी प्राप्ति हो इसे सुनिश्चित करना है। उक्त बातें शुक्रवार को मुख्यमंत्री झारखंड मंत्रालय में उद्योग विभाग की समीक्षा बैठक में बोल रहे थे। उग्रवादियों और अपराधियों से मिली धमकी के रिकॉर्ड तलाश रही पुलिस। झारखंड पुलिस उग्रवादियों और अपराधियों से फोन कॉल और पोस्टर के माध्यम से मिली धमकी का रिकॉर्ड तलाश रही है। बता दें, झारखंड के डीजीपी एमवी राव ने इस संबंध में सभी जिलों के एसपी से पूरे रिकॉर्ड मांगी है। डीजीपी ने सभी जिलों के एसपी को भेजे गए पत्र में यह लिखा है कि उनके जिले में यदि फोन कॉल या पोस्टर के जरिए जबरन वसूली को लेकर मामला दर्ज हुआ है तो उसकी जानकारी दे। उल्लेखनीय है कि पीएलएफआई उग्रवादी के अलावा जमशेदपुर जेल में बंद कुख्यात गैंगस्टर सुजीत सिंह के नाम पर भी लोगों और व्यापारियों से लगातार रंगदारी की मांग की जा रही है। उनतीस दिसंबर को किसानों को पचास हजार रुपये तक की कर्ज माफी का तोहफा। कृषि कानून को लेकर देश भर में चल रहे आंदोलन के बीच झारखंड सरकार ने यह घोषणा की है कि संघीय ढांचा की गरिमा और संवैधानिक दायरे में रहते हुए किसानों के हित में कृषि कानून में संशोधन होगा। राज्य के कृषि मंत्री बादल ने यह भी घोषणा की है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में गठित गठबंधन सरकार के एक वर्ष का कार्यकाल पूरा होने पर उनतीस दिसंबर को किसानों को पचास हजार रुपये तक की कर्ज माफी का तोहफा मिलेगा। बता दें, कृषि मंत्री ने कर्ज माफी को लेकर शुक्रवार को रांची में झारखंड मंत्रालय में इसे लेकर विकास आयुक्त, वित्त विभाग के प्रधान सचिव, कृषि विभाग के प्रधान सचिव और अन्य वरीय अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक भी की है। सत्रह जनवरी को साठ लाख बच्चों को पिलाई जाएगी पोलियो खुराक। राष्ट्रीय पल्स पोलियो दिवस के तहत 17 जनवरी 2021 को राज्य भर में 60 लाख से ज़्यादा जीरो से पाँच वर्ष के बच्चों को पोलियो खुराक पिलाई जाएगी। बता दें, पहले दिन पोलियो की खुराक निर्धारित बूथों पर पिलाई जाएगी। उस दिन छूट गए बच्चों को 18 एवं 19 जनवरी को घर घर जाकर स्वास्थ्य कार्यकर्ता पोलियो की खुराक पिलाएंगे। इस कार्यक्रम को सफल बनाने में लगभग अड़तालीस हजार स्वास्थ्यकर्मी कार्य करेंगे।
मैट्रिक में लिखित परीक्षा नब्बे अंक की होगी। वर्ष 2021 की मैट्रिक परीक्षा में विज्ञान को छोड़कर अन्य विषयों की लिखित परीक्षा अब 80 अंक के बदले नब्बे अंक की होगी। बता दें, प्रश्न पत्र के पैटर्न में बदलाव किया गया है। लातेहार पुलिस इंस्पेक्टर रिश्वत लेते गिरफ्तार। लातेहार पुलिस इंस्पेक्टर नरेश प्रसाद को सात हजार रुपये घूस लेते हुए एसीबी की टीम ने शुक्रवार को गिरफ्तार कर लिया। एसीबी सूत्रों ने बताया कि लातेहार जिले के मनिका थाना में मारपीट के एक मामले में दोनों पक्ष ने प्राथमिकी दर्ज कराई थी। वादी लक्ष्मण सिंह इंस्पेक्टर से मामले में निष्पक्ष जांच कराने की गुहार लगा रहे थे। वहीं इंस्पेक्टर ने लक्ष्मण को केस में मदद करने की बात कहकर सात हजार रुपये की रिश्वत मांगी। धन्यवाद। आवश्यक सूचना, कंबल लेने के लिए योग्य एवं इच्छुक व्यक्ति अपना गरीबी का वीडियो एक मिनट का बनाकर चैनल का व्हाट्सएप नंबर पर भेजे। साथ ही साथ यदि जिन व्यक्ति के पास मोबाइल फ़ोन नहीं है, वे किसी दूसरे के मोबाइल फ़ोन से गरीबी का वीडियो बनाकर चैनल का व्हाट्सएप नंबर पर भेजे, जिससे कि आपको कंबल मिल सके। साथ ही साथ आप अपना मोबाइल नंबर भी व्हाट्सएप नंबर पर अवश्य भेजें। Thank you.